गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में गुप्तकालीन कला और स्थापत्य कला के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, यदि आपने YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय की अच्छे से तैयारी कर सकें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं गुप्तकालीन कला एवं स्थापत्य कला। गुप्त काल में संपूर्ण उत्तर भारत में हमें अद्भुत कलात्मकता दिखाई देती है। कला की विविध विधाओं जैसे वास्तु, स्थापत्य, चित्रकला, मृदभांड कला आदि इस युग में विकसित हुई। धर्म एवं कला का समन्वय स्थापित हुआ तथा कला पर से विदेशी प्रभाव क्रमशः समाप्त हो गया था। ठीक है, सबसे पहले देखते हैं हम वास्तुकला। वास्तुकला में है मंदिर। तो गुप्त गुप्तयुगीन जो वास्तुकला के सर्वोत्तम उदाहरण मंदिर हैं। वस्तुतः मंदिर के अवशेष हमें इसी काल से मिलने लगते हैं। गुप्तकालीन मंदिरों के कुछ सामान्य विशेषताएं इस प्रकार से हैं, देखिएगा। और मैं आपको याद दिला देना चाहती हूँ कि मंदिरों के बारे में हमने पहले भी वीडियो बनाया है, तो वहाँ आप देखिएगा। गुप्तकालीन मंदिरों का निर्माण सामान्यतः एक ऊंचे चबूतरे पर हुआ था, जिन पर चढ़ने के लिए चारों ओर से सीढ़ियां बनाई गई थी। प्रारंभिक मंदिरों की छतें चपटी होती थी, किंतु आगे चलकर शिखर भी बनाए जाने लगे। मंदिर के भीतर एक चौकोर अथवा वर्गाकार कक्ष बनाया जाता था, जिसमें मूर्ति रखी जाती थी। यह मंदिर का सबसे महत्वपूर्ण भाग था, जिसे गर्भगृह कहा जाता था। गर्भगृह तीन ओर से दीवारों से घिरा होता था, जबकि एक ओर प्रवेश द्वार बना रहता था। पहले गर्भगृह की दीवारें सादी होती थी, किंतु बाद में चलकर उन्हें मूर्तियों तथा अन्य अलंकरणों से सजाया जाने लगा। गर्भगृह के चारों ओर ऊपर से आच्छादित प्रदक्षिणा पथ बना होता था। गर्भगृह के प्रवेश द्वार पर बने चौखट पर मकर वाहिनी गंगा और कूर्म वाहिनी यमुना की आकृतियां उत्कीर्ण मिलती हैं, जो गुप्त कला की अपनी विशेषता है। ऊपर के शिरापट तथा पार्श्व भाग में भी हंस, मिथुन, स्वस्तिक, श्रीवृक्ष, मंगल कक्ष, शंख, पद्म आदि पवित्र मांगलिक चिन्हों एवं प्रतीकों का भी अंकन किया गया है। द्वार के अलंकरण के संबंध में वराहमिहिर का मत है कि द्वार शाखा के चौथाई भाग में प्रतिहारी अर्थात द्वारपाल तथा शेष में मंगल विहग, श्रीवृक्ष, स्वास्तिक, घट, मिथुन, पत्रवली आदि का अंकन का उल्लेख किया गया है। पहले गर्भगृह के सामने एक स्तंभ युक्त मंडप बनाया जाता था, किंतु बाद में चलकर इसे गर्भगृह के चारों ओर बनाया जाने लगा। द्वार स्तंभ अलंकृत होते थे, जिनमें पूर्ण कलश की आकृति बनी रहती थी। कलश के कलश से पुष्प बाहर निकलते हुए दिखाई देते हैं।
अब देखिएगा स्तूप तथा गुहा स्थापत्य। स्तूप का शाब्दिक अर्थ ढेर होता है। यह एक गोल टिल्ले के आकार की संरचना है, जिसका प्रयोग पवित्र बौद्ध अवशेषों को रखने के लिए किया जाता है। गुप्त काल में ऐसे स्तूपों का विकास काफी किया गया था। मंदिरों के अलावा दो बौद्ध स्तूपों, सारनाथ का धमेक स्तूप और राजगृह स्थित जरासंघ की बैठक का निर्माण गुप्त सम्राटों के काल में ही हुआ माना जाता है। धमेक स्तूप 128 फुट ऊंचा है, जिसका निर्माण बिना किसी चबूतरे के समतल धरातल पर किया गया है। इसके चारों कोनों पर बौद्ध मूर्तियां रखने के लिए ताक बनाए गए हैं। स्तूप पर बना लता पत्र काफी प्रशंसित हुआ है तथा इस पर बनी हुई ज्यामितीय आकृतियां भी उल्लेखनीय हैं। सिंध क्षेत्र स्थित मीरपुर खास स्तूप का निर्माण प्रारंभिक गुप्त काल में करवाया गया था। इसमें तीन छोटे चैत्य बने हैं। केंद्रीय चैत्य में ईंटों की मेहराब बनाई गई है। इसकी उत्कीर्ण एवं अलंकृत ईंट एवं मिट्टी की बनी बुद्ध मूर्तियां गुप्तकालीन मृदभांड कला की सुंदर उदाहरण हैं। नरसिंह गुप्त बालादित्य ने नालंदा में बुद्ध का एक भव्य मंदिर बनवाया था, जो 300 फीट ऊंचा था। बाद के चीनी यात्रियों ने इसकी प्रशंसा भी की। पांचवी सदी के मंदिरों में बोध गया के मंदिर का भी उल्लेख किया जा सकता है। इसके गर्भगृह में बुद्ध की विशाल प्रतिमा भूमि स्पर्श मुद्रा में आसीन है। मुख्य प्रवेश द्वार पूर्व की ओर है। इसके पास सीढ़ियां बनी हैं, जिनसे पहली मंजिल पर पहुंचा जा सकता है। वहां एक चौड़ा खुला स्थान है। मंदिर में कोई वातायन या गवाक्ष नहीं है। इस प्रकार की इस प्रकार इसकी योजना अपने आप में विलक्षण है। अब देखिएगा गुहा स्थापत्य कला। तो गुहा स्थापत्य का भी विकास गुप्त युग में ही हुआ था। ये दो प्रकार के हैं, ब्राह्मण तथा बौद्ध। विदिशा के पास उदयगिरी की कुछ गुफाओं का निर्माण इस युग में करवाया गया है। यहाँ की गुफाएं भागवत तथा शैव धर्म से धर्म से संबंधित हैं। उदयगिरी पहाड़ी से चंद्रगुप्त द्वितीय के विदेश सचिव वीरसेन का एक लेख मिलता है, जिसे विदित होता है कि उसने यहाँ एक शैव गुफा का निर्माण करवाया था तथा भगवान विष्णु के सम्मान में करवाया था। शैव गुहा का निर्माण है वह भगवान विष्णु के सम्मान में करवाया था। ठीक है, उदयगिरी की गुफाएं पूर्णतया उत्कीर्ण नहीं हैं तथा खुदाई तथा पत्थर जो, जोड़कर उन्हें निर्मित किया गया था। उदयगिरी की गुफाओं को मिथ्या गुहा की संज्ञा भी दी गई है। इन गुहाओं में चौकोर तथा सादे गर्भगृह बने हैं, जिनके सामने की ओर स्तंभों पर टिके हुए छोटे मंडप हैं। गुहा के द्वार स्तंभों को नदी देवताओं तथा द्वारपालों की मूर्तियों से अलंकृत किया गया है। बौद्ध गुहा मंदिर भी गुप्त काल में ही बनाए गए थे। इनमें अजंता तथा बाघ पहाड़ी में खोदी गई गुफाओं का उल्लेख किया जा सकता है।
अजंता में कुल उनतीस गुफाएं हैं, जिनमें चार चैत्यगृह तथा शेष विहार हैं। इनका निर्माण ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी से लेकर सातवीं शताब्दी ईस्वी तक किया गया है। इनमें प्रारंभिक गुफाएं गुफाएं हीनयान तथा बाद की महायान संप्रदाय से संबंधित हैं। तीन गुफाएं कौन कौन सी? सोलहवीं, सत्रहवीं तथा उन्नीसवीं गुप्तकालीन मानी जाती हैं। अब देखिएगा क्वेश्चन बनता है यहाँ पर कि कौन सी गुफाएं हैं जो गुप्त काल से संबंधित है, वो है आपकी सोलहवीं, सत्रहवीं और उन्नीसवीं। ठीक है, इनमें सोलहवीं, सत्रहवीं गुफाएं विहार तथा उन्नीसवीं चैत्य है। सोलहवीं तथा सत्रहवीं गुफाओं का उत्कीर्ण पांचवीं शताब्दी के अंतिम चरण में वाकाटक नरेश हरिसेन के एक मंत्री एवं सामंत ने करवाया था। ठीक है, सोलहवीं गुफा अजंता के विहारों में सबसे सुंदर है और इसके मंडप में बीस स्तंभ हैं। ठीक है, गर्भगृह वर्गाकार है जिसमें बुद्ध की विशालकाय मूर्ति प्रलंब पाद मुद्रा अर्थात पैर लटकाए हुए में बनी है। गुहा स्तंभों की विभिन्नता दर्शनीय है क्योंकि किन्हीं दो में समानता नहीं है। सत्रहवीं गुफा भी आकार प्रकार में सोलहवीं जैसी ही है। बरामदे की दीवारों पर चित्रित भाव चक्कर अर्थात जीवन चक्कर के कारण पहले इसे राशि चक्र गुफा कहा जाता था। इसमें सर्वाधिक भित्ति चित्र सुरक्षित हैं। उन्नीसवीं उन्नीसवीं गुहा एक चैत्य है जिसमें पूर्ववर्ती चैत्यों की भांति गर्भगृह, गलियारा एवं स्तंभ बने हुए हैं। इसमें मुख्य भाग को सजाने के लिए काष्ठ का प्रयोग नहीं किया गया है। प्रवेश द्वार की चिपटी छत चार स्तंभों पर टिकी है तथा ऊपर बड़े आकार का चैत्य गवाक्ष बना हुआ है। शैलकृत स्तूप में ऊंचा बेलनाकार अंड है जिसके ऊपर गोल गुंबद हर्मिका तथा तीन छत्र हैं। भित्ति भित्ति स्तंभों के बीच बुद्ध की मूर्तियां खड़ी तथा अथवा आसीन मुद्रा में बनी हुई हैं। साथ ही साथ यक्ष, नाग दंपति, सालभंजिका, ऋषि मुनियों आदि की आकृतियां भी हैं। चैत्यगृह में केवल एक प्रवेश द्वार है। मंडप के दोनों ओर प्रदक्षिणा मार्ग पर सत्रह पंक्तिबद्ध स्तंभ बनाए गए हैं और इस गुफा का पश्चिमी भारत के श्रेष्ठतम चैत्यगृहों की मूर्तियों में वर्णन किया गया है, जो मानव रूप में प्रवेश द्वार, ताखों एवं एकात्मक स्तूप पर उत्कीर्ण की गई हैं। ऐसा लगता है कि इन पर महायान बौद्ध धर्म का प्रभाव था। अब देखिएगा बाघ गुफाएं। अजंता की तरह से ही बाघ पहाड़ी मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थित है। यहाँ से नौ गुफाएं प्राप्त होती हैं जिनका समय भिन्न भिन्न प्रकार का है। इस इनमें गु, कुछ गुप्तकालीन है। बाघ की गुफाएं भी बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। सभी भिक्षुओं के निवास के लिए ये बनाई गई हैं। पहला विहार नष्ट हो गया है, दूसरा सुरक्षित अवस्था में है जिसे पांडव गुफा कहते हैं।
इसके मध्य एक चौकोर आंगन है जिसके बगल में कमरे बनाए गए हैं। बरामदे में ताखों पर मूर्तियां बनी हुई हैं। तीसरी गुफा को हाथी खाना तथा चौथी गुफा को रंग महल कहा जाता है। इसके दीवारों पर चित्रकारी मिलती है। शेष गुफाएं नष्ट हो गई हैं। बाघ की गुफा अपनी वास्तु से अधिक चित्रकारी के लिए प्रसिद्ध है, जो हम आगे की वीडियो में आपको बताएंगे। अब देखिएगा गुप्त काल में मूर्ति कला का इतिहास। वास्तुकला के समान ही मूर्ति कला का भी गुप्त काल में अत्यधिक विकास हुआ। गुप्त सम्राटों के संरक्षण में भागवत धर्म का पूर्ण विकास हुआ तथा उनकी सहिष्णुता की नीति ने अन्य धर्मों एवं संप्रदायों को फलने फूलने का अवसर प्रदान किया। परिणाम स्वरूप इस काल में विष्णु, शिव, सूर्य, गणेश, स्कंद, कुबेर, लक्ष्मी, पार्वती, दुर्गा, सप्तमातृकाएं आदि विभिन्न हिंदू देवी देवताओं की प्रतिमाओं के साथ साथ बुद्ध, बोधिसत्व एवं जैन तीर्थंकरों की मूर्तियों का भी निर्माण किया गया। अब देखिएगा गुप्त काल में मृण मूर्ति कला। गुप्त काल में मृदभांड काल कला की प्रगति हुई। इस काल के कुंभकारों ने पकी हुई मीटों मिट्टी के छोटी छोटी मूर्तियां बनाई। इनमें चिकनाहट और सुडौलता पाई जाती है। विष्णु, कार्तिकेय, दुर्गा, गंगा, यमुना आदि देवी देवताओं की बहुसंख्यक मृण मूर्तियां पहाड़पुर, राजघाट, भीटा, कौशांबी, श्रावस्ती, पवैया, अहिच्छत्र, मथुरा आदि स्थानों से प्राप्त हुई हैं। धार्मिक मूर्तियों के साथ साथ इन स्थानों से अनेक लौकिक मूर्तियां भी मिलती हैं। हाड़पुर से कृष्ण लीलाओं से संबंधित कई मूर्तियां मिलती हैं। अहिच्छत्र की मूर्तियों में गंगा यमुना की मूर्तियां तथा पार्वती के सुंदर सिर का उल्लेख किया जा सकता है। कुछ मूर्तियों में उच्च कोटि की कारीगरी का प्रदर्शन मिलता है। एक गोल फलक पर रथ में आसीन सूर्य का चित्रण है। रथ को सात घोड़े खींच रहे हैं। दो देवियां उषा और प्रत्युषा प्रकाश बिखेर रही हैं। कुछ मरण फलक शिव के जीवन की प्रमुख घटनाओं जैसे दक्ष के यज्ञ का विध्वंस, उनका विकराल भैरव रूप धारण करना, लकुलिश रूप, दक्षिणामूर्ति रूपी योगी का स्वरूप आदि का अंकन अत्यंत कुशलता से किया गया है। श्रावस्ती से जटाजूटधारी शिव के सिर की मूर्ति मिली है। इसी प्रकार श्रावस्ती की मण मूर्तियों में एक बड़ी नारी मूर्ति का उल्लेख किया जा सकता है। इसके साथ दो बालक बैठे हुए हैं तथा उनके समीप लड्डुओं की एक डाली रखी हुई प्रदर्शित की गई है। यह संभवतः यशोदा के साथ कृष्ण और बलराम का दृश्य है। अब देखिएगा गुप्तकालीन चित्रकला में अजंता के चित्र। वासुदेव शरण अग्रवाल के शब्दों में गुप्त युग में चित्रकला अपनी पूर्णता को प्राप्त हो चुकी थी। गुप्तकाल के पूर्व चित्रकला के उदाहरण बहुत कम मिलते हैं। प्रारंभिक चित्र प्रागैतिहासिक युग की पर्वत गुफाओं की दीवारों पर प्राप्त होते हैं। कुछ गुहा मंदिरों की दीवारों पर भी चित्रकारियां मिलती हैं। गुप्त काल तक आते आते चित्रकारों ने अपनी कला को पर्याप्त रूप से विकसित कर लिया था। इस युग की चित्रकला के इतिहास प्रसिद्ध उदाहरण आधुनिक महाराष्ट्र प्रांत के औरंगाबाद जिले में स्थित अजंता तथा मध्य प्रदेश के ग्वालियर के समीप स्थित बाघ नामक पर्वत गुफाओं से प्राप्त होते हैं। इनमें भी अजंता की गुफाओं के चित्र समस्त विश्व में प्रसिद्ध हैं और हम आपको अलग से इनका वीडियो दिखाएंगे, बाघ बाघ चित्रकला का और अजंता गुफा चित्रकला का, ठीक है। बाघ गुफा की चित्रकला मध्य प्रदेश के धार से 80 किलोमीटर तथा इंदौर के उत्तर पश्चिमी 144 किलोमीटर दूर नर्मदा की सहायक बाघिनी नदी के बाएं तट पर बाघ की पहाड़ी स्थित है। अजंता के समान यहाँ की बौद्ध विहार बनवाए, यहाँ भी बौद्ध विहार बनवाए गए हैं। स्मिथ का अनुमान है कि अजंता में गुहा निर्माण कार्य समाप्त होने के बाद बाघ में गुहाएं उत्कीर्ण की गई। फर्ग्यूसन तथा बर्गेस जैसे कुछ ताम्रपत्रों पर ब्राह्मी लिपि में लेख अंकित हैं, जिनका समय चौथी पांचवीं शताब्दी निर्धारित की गई है। संभवतः इस क्षेत्र में शासन करने वाले गुप्तों के सामंतों द्वारा इन गुफाओं का निर्माण करवाया गया है। बाघ की गुफाएं विंध्य पहाड़ियों को काटकर बनाई गई हैं। सर्वप्रथम 1818 ईस्वी में इसका पता डेंजरफील्ड ने लगाया था। इन गुफाओं की संख्या नौ है, जिनमें चौथी पांचवी गुफाओं के भित्ति चित्र सबसे अधिक सुरक्षित अवस्था में हैं। ये चित्र अजंता के चित्रों से इस अर्थ में भिन्न है कि इनका विषय धार्मिक न होकर लौकिक जीवन से संबंधित है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने गुप्तों के जो कला स्थापत्य कला है इनके बारे में जानकारी प्राप्त की और आगे भी हम आपको विस्तृत तौर पर इन सब चीज़ों के बारे में बताएंगे। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।